नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो गायनी का पेपर था अपना। देखिए, सबसे पहले सोमेटोट्रोपिन हार्मोन, ठीक है? सोमेटोट्रोपिन हार्मोन किसे कहा जाता है? तो सोमेटोट्रोपिन हार्मोन जो है वो हम किसको बोलते हैं? ग्रोथ हार्मोन को बोलते हैं, जीएच को, ग्रोथ हार्मोन को। और ग्रोथ हार्मोन जो है वो स्रावित कहाँ से होता है? अग्र पीयूष ग्रंथि से, एंटीरियर पिट्यूटरी से। ये L H luteinizing hormone, growth hormone, T S H thyroid stimulating hormone, ये तीनों हार्मोन जो हैं ये स्रावित होते हैं अग्र पीयूष ग्रंथि से। और ये है डोपामीन। डोपामीन को हम बोलते हैं P I H, prolactin inhibiting hormone, P I H, dopamine, ठीक है। ये स्रावित होता है कहाँ से? हाइपोथैलेमस से। तो कुल मिला के सोमेटोट्रोपिन किसे कहा जाता है? ग्रोथ हार्मोन को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यूटेराइन इनर्शिया का उपचार है। पहली बात तो यूटेराइन इनर्शिया होता क्या है? अगर प्रसव के समय गर्भाशय में संकुचन बंद हो जाए या गर्भाशय शिथिल पड़ जाए तो उसको हम बोलते हैं यूटेराइन इनर्शिया। और ये सूरी के अंदर और कुतिया के अंदर मेन रीजन है किसका? डिस्टोकिया का, क्योंकि ये मल्टीपेरा जानवर हैं। एक बच्चे का जन्म हो गया, फिर दूसरे का हो गया, तीसरे का हो गया, तब तक गर्भाशय में संकुचन हो ही रहा है। लेकिन एक लेवल के पश्चात क्या होगा? गर्भाशय शिथिल पड़ सकता है, एग्जॉस्ट हो जाएंगी मांसपेशियां, उनमें संकुचन हो जाएगा बंद। तो यूटेराइन इनर्शिया गर्भाशय का शिथिल पड़ जाना प्रसव के समय। तो संकुचन कराना है, क्या देंगे? ऑक्सीटोसिन देंगे। तो आंसर हो गया ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट हम बात करेंगे भ्रूण के आरोपण के लिए गर्भाशय को तैयार करने का काम कौन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। कौन करता है भाई? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। अब आप देखिए, भ्रूण के आरोपण के लिए गर्भाशय को तैयार कौन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। प्रेगनेंसी को मेंटेन कौन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। इसलिए प्रेगनेंसी हार्मोन किसे कहा जाता है? प्रोजेस्ट्रॉन को कहा जाता है। जो भी चीज़ें गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए जिम्मेदार हैं वो सारे कार्य करता है कौन? प्रोजेस्ट्रॉन। तो गर्भाशय में संकुचन को कम करता है कौन? प्रोजेस्ट्रॉन। गर्भाशय के अंदर रक्तस्राव को, ब्लीडिंग को रोकने का काम कौन करता है? कौन? प्रोजेस्ट्रॉन। ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो स्तन ग्रंथियों के अंदर, मैमरी ग्लैंड के अंदर, स्तन ग्रंथियों के अंदर एल्वियोलर सिस्टम का डेवलपमेंट करता है, एल्वियोलाई का डेवलपमेंट करता है, जिसमें मिल्क का निर्माण होता है। ठीक है। मादा को हीट में लाने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? तो हीट में लाने के लिए ईस्ट्रोजन जिम्मेदार होता है। ईस्ट्रोजन को हम ई टू से डिनोट करते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन को पी फोर से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे ममीफिकेशन का उपचार है। ममीफिकेशन, ममी, ममी का मतलब होता है, एक तो मम्मी मत बोला करो बेटा, ठीक है, माँ सबसे अच्छा सबसे प्यारा, ठीक है, ये टर्म जो है इस दुनिया में इससे ज़्यादा वजन किसी भी शब्द में नहीं है, ठीक है, माँ। तो ये मम्मी मम्मी और ये सब मत बोला करो, ये मम्मी वगैरह। मम्मी का मतलब क्या होता, ममीफिकेशन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ममीफिकेशन का मतलब है कि भ्रूण जो है, भ्रूण के अंदर मृत्यु हो चुकी है गर्भाशय के अंदर, और सूख कर कैसा हो गया है, कठोर हो गया है, इसको बोलते हैं ममी। और ये होता किसकी वजह से है? अगर प्लेसेंटा के द्वारा रक्तापूर्ति बंद हो जाए किसी भी तरीके से तो ऑक्सीजन और पोषक तत्व मिलना बंद हो जाएंगे, तो भ्रूण की मृत्यु हो जाएगी और भ्रूण सूख कर कठोर हो जाएगा। इस कंडीशन में कॉर्पस ल्यूटियम बनी रहती है तो अबॉर्शन होता नहीं है। सीएल को तोड़ना है तो P G F two alpha देंगे, सीएल टूटेगी और गर्भाशय में संकुचन शुरू होगा। तो ममीफिकेशन का उपचार हो गया क्या, P G F two alpha. V shape का यूट्रस किस में देखने को मिलता है? तो कुतिया में देखने को मिलता है, ठीक है। घोड़ी में कैसा होता है? टी शेप का होता है। और गाय में कैसा होता है? गाय में होता है वाई शेप, ठीक। नेक्स्ट हम बात करेंगे लॉन्ग डे ब्रीडर का एग्जाम्पल है। लॉन्ग डे ब्रीडर का एग्जाम्पल है घोड़ी। Long day breeder, long day यानी कि जब दिन की लंबाई ज़्यादा हो, तो मेनली गर्मियों के मौसम में मधुचक्र चलता है, किसमें? घोड़ी में। और ऊँटनी शॉर्ट डे ब्रीडर है, शॉर्ट डे ब्रीडर मेनली सर्दियों के मौसम में मधुचक्र चलता है, ठीक है। और गाय और सूरी जो है वो पॉलीस्ट्रस एनिमल है, यानी कि पूरे साल मधुचक्र चलता है और कई बार चलता है। और ये, ये जो हैं वो हैं, ये हैं सीजनल पॉलीस्ट्रस, यानी कि मधुचक्र तो साल में कई बार चलता है लेकिन चलता सिर्फ एक निश्चित मौसम में ही है। मधुचक्र के कितने चरण होते हैं? चरण फेज, तो दो फेज होती हैं, एक तो फॉलिकुलर फेज और एक होती है ल्यूटियल फेज, ठीक है। एक फॉलिकुलर फेज और ल्यूटियल फेज, तो फेज या चरण तो हो गए दो। और पूछा जाए अवस्थाएं कितनी होती हैं, अवस्थाएं यानी कि स्टेजेज कितनी होती हैं, तो स्टेजेज होती हैं कितनी? चार। स्टेज प्रोईस्ट्रस, ईस्ट्रस, मेटीस्ट्रस, डाईस्ट्रस, इस तरीके से चार स्टेज होती हैं। तो अवस्थाएं होती हैं चार और फेज यानी कि चरण होते हैं दो। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाय में मधुचक्र की कौन सी अवस्था में रक्तस्राव होता है। देखिए सभी गायों में ज़रूरी नहीं है ब्लीडिंग देखने को मिले, लेकिन गाय में अगर ब्लीडिंग देखने को मिल रही है तो मैट ईस्ट्रस ब्लीडिंग देखने को मिलती है, यानी कि मैट ईस्ट्रस अवस्था में रक्तस्राव देखने को मिलता है। और कुतिया में प्रोईस्ट्रस अवस्था में रक्तस्राव देखने को मिलता है। तो प्रोईस्ट्रस ब्लीडिंग देखने को मिलती है कुतिया में, मैट ईस्ट्रस ब्लीडिंग देखने को मिलती है किसमें? गाय में।
नेक्स्ट हम बात करेंगे कॉर्पस ल्यूटियम की अवधि कौन सी अवस्था को कहा जाता है, यानी कि period of CL, period of CL, corpus luteum. तो सीएल जब फुल्ली फंक्शनल हो जाएगी तो सीएल जो है वो प्रोजेस्ट्रॉन स्रावित करना शुरू करेगी। ये मेनली होता है किसमें, डाइस्ट्रस में। देखिए प्रोइस्ट्रस में तो फॉलिकुलोजेनेसिस होती है, फॉलिकल के निर्माण की प्रक्रिया चलती है, इसको एफएसएच नियंत्रित करता है। ईस्ट्रस यानी कि हीट पीरियड, हीट के लिए ईस्ट्रोजन हार्मोन मेनली जिम्मेदार होता है। फिर यहाँ ग्राफियन फॉलिकल जो है, ग्राफियन फॉलिकल अंडोत्सर्ग होता है नॉर्मली सभी जानवरों में तो अंडोत्सर्ग जो है वो ईस्ट्रस अवस्था में ही होता है, गाय में मेट ईस्ट्रस में होता है। तो अंडोत्सर्ग हो जाएगा तो ग्राफियन फॉलिकल बदल जाएगी किसमें, सीएल में। अब सीएल जो है वो मैच्योर होना शुरू होती है और अपने फंक्शन करना शुरू करेगी। अर्ली स्टेज जो होती है ना वो होती है मैट ईस्ट्रस, और फिर मैच्योर हो जाएगी सीएल किसमें, डाइस्ट्रस में। तो पीरियड ऑफ सीएल किसे कहा जाता है, डाइस्ट्रस को कहा जाता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जो बढ़ेगा वो किसमें बढ़ेगा, डाइस्ट्रस में। तो प्रोइस्ट्रस में एफएसएच ज़्यादा रहेगा, ईस्ट्रस में ईस्ट्रोजन ज़्यादा रहेगा और डाइस्ट्रस में प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल ज़्यादा रहेगा। तो पीरियड ऑफ सीएल किसे कहा जाता है, ये पीरियड ऑफ सीएल कहा जाता है किसको, डाइस्ट्रस को। कामोत्तेजना और यौन ग्रहणशीलता यानी कि सेक्सुअल डिजायर सबसे ज़्यादा, सेक्सुअल डिजायर सबसे ज़्यादा किस में रहेगी, हीट पीरियड में रहेगी। हीट पीरियड किसे कहा जाता है, ईस्ट्रस को कहा जाता है। यौन ग्रहणशीलता यानी कि सेक्सुअल रिसेप्टिविटी, अगर मेल माउंटिंग करेगा तो फीमेल उसको अपोज नहीं करेगी, ये यौन ग्रहणशीलता ये किस में देखने को मिलती है, ईस्ट्रस अवस्था में देखने को मिलती है। इसको हम मदकाल भी बोल सकते हैं, हीट पीरियड भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सूर्य में मधचक्र की लंबाई होती है। अब लंबाई किसकी पूछ रहा है, मधचक्र की, यानी कि ईस्ट्रस साइकिल की लंबाई पूछ रहा है, जिसमें pro oestrus, oestrus, metoestrus, diestrus सब आएंगे। तो सूर्य में कितनी होती है, 21 दिन की होती है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्न में से किस जानवर में अंडोत्सर्ग समागम के पश्चात ही होता है? तो अंडोत्सर्ग जिनमें समागम के पश्चात होता है उनको हम बोलते हैं इंड्यूस्ड ओव्यूलेटर, इंड्यूस्ड ओव्यूलेटर या रिफ्लेक्सिव ओव्यूलेटर, रिफ्लेक्सिव ओव्यूलेटर यानी कि समागम हो गया तो समागम से ही ओव्यूलेशन होगा, अंडोत्सर्ग होगा, और समागम नहीं हुआ तो अंडोत्सर्ग भी नहीं होगा। ऐसा होता है सीसीआर, कैमल, कैट और रैबिट में, कैमल, कैट और रैबिट में। तो इसमें आंसर हो जाएगा ऊँटनी के अंदर, ठीक है, बिल्ली के अंदर और खरगोश के अंदर। नेक्स्ट, सांड में तरल वीर्य को संग्रहित करने के लिए उचित तापमान कितना है? तो पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। नॉर्मल जो सीमन है ना उसको पाँच डिग्री पर, और फ्रोजन सीमन होता है minus one ninety six degree centigrade, जिसको एल एन टू में जो करते हैं हम तरल नाइट्रोजन में। और नॉर्मल टेम्परेचर है जो है तरल वीर्य को संग्रहित करना तो पाँच डिग्री सेंटीग्रेड पर संग्रहित करते हैं। और कितने दिनों तक संग्रहित रह सकता है? ये चार दिन तक। तो आंसर हो गया पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट हम बात करेंगे डेसिडुएट प्लेसेंटा। डेसिडुएट प्लेसेंटा जो है, इस डेसिडुएट प्लेसेंटा को हम ट्रू प्लेसेंटा भी बोलते हैं। डेसिडुएट प्लेसेंटा का मतलब है कि भ्रूण का माँ के साथ जो कनेक्शन होता है ना वो डीपली होता है, गहराई में होता है। इसलिए जब प्रसव की प्रक्रिया होगी तो माँ के ऊतकों की हानि होगी और रक्तस्राव भी होगा। ऐसे प्लेसेंटा को हम बोलते हैं डेसिडुएट प्लेसेंटा। ये देखने को मिलता है मानव के अंदर और जानवरों में देखने को मिलता है कुतिया बिल्ली के अंदर। ठीक है, तो आंसर तो हो गया कुतिया। और एक होता है नॉन डेसिडुएट प्लेसेंटा, यानी कि भ्रूण का आरोपण जो होता है वो सतही होता है, गहराई में नहीं होता। तो जब प्रसव होगा तो माँ के ऊतकों की हानि नहीं होगी। इसको सेमी प्लेसेंटा भी कहा जाता है, सेमी प्लेसेंटा। ठीक है, तो डेसिडुएट प्लेसेंटा किस में देखने को मिलेगा? मानव में, कुतिया में और बिल्ली में। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाय में रेक्टल पाल्पेशन के द्वारा गर्भ परीक्षण करते समय सबसे पहले कौन सी संरचना महसूस होती है? तो सबसे पहले 19 से 20 दिन की प्रेगनेंसी में फुल्ली डेवलप कॉर्पस ल्यूटियम, यानी कि एक अंडाशय में पूर्ण विकसित कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो महसूस होगी। ठीक है, ये भ्रूण की झिल्लियों में फिसलन जिसको हम बोल रहे हैं, फिसलन, फीटल मेम्ब्रेन स्लिप, एफएमएस बोलते हैं। पल्स ऑफ प्रेगनेंसी यानी कि जो मिडिल यूटेराइन आर्टरी है उसके अंदर रक्तापूर्ति बहुत तेज हो जाती है, जिसको हम फ्रीमाइटस भी बोलते हैं, पल्स ऑफ प्रेगनेंसी भी बोलते हैं, फ्रीमाइटस भी बोलते हैं। ये नब्बे दिन से लेकर जब तक प्रसव नहीं हो जाता है ये रक्त की आपूर्ति बढ़ती जाएगी, इसको बोलते हैं पल्स ऑफ प्रेगनेंसी। प्लेसेंटोम जो है वो कोटिलिडन और करंकल को मिला के बोलते हैं प्लेसेंटोम। ठीक है, तो ये संरचनाएं तो बाद में देखने को मिलती हैं, ये आप याद रखेंगे। कॉर्पस ल्यूटियम सबसे पहले देखने को मिलेगी 19 से 20 दिन की प्रेगनेंसी में। ऊँटनी में सबसे ज़्यादा अबॉर्शन किस संक्रामक कारक की वजह से होते हैं? ट्रिप्नोसोमा इवांसी की वजह से होते हैं, जिससे बीमारी होती है क्या? सर्रा। पूछा जाए गाय भैंस में सबसे ज़्यादा अबॉर्शन किससे होते हैं? ब्रुसेला अबॉर्टस से होते हैं। लेप्टोस्पायरा से किस में होते हैं? सबसे ज़्यादा सूरी में। और भेड़ बकरी में सबसे ज़्यादा किससे होते हैं? कैम्पाइलोबैक्टर फीटस से होते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे फर्गूसन रिफ्लेक्स। फर्गूसन रिफ्लेक्स के लिए जिम्मेदार हार्मोन कौन सा है? तो ऑक्सीटोसिन है। अब ये समझ लीजिए फर्गूसन रिफ्लेक्स होता क्या है। देखिए, जब प्रसव की प्रक्रिया हो रही होती है तो प्रसव की प्रक्रिया के समय पश्च पीयूष ग्रंथि जो होती है, यानी कि पीयूष ग्रंथि के पश्च भाग को, पोस्टीरियर पिट्यूटरी को मैसेज जाता है और पोस्टीरियर पिट्यूटरी जो है वो ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीटोसिन स्रावित करती है तेज़ी के साथ, और ये जो ऑक्सीटोसिन स्रावित होगा ये तेज़ी के साथ गर्भाशय में संकुचन कराता है और इसको हम रिफ्लेक्स को हम बोलते हैं फर्गूसन रिफ्लेक्स। हार्मोन जिम्मेदार है कौन? ऑक्सीटोसिन। बच्चे का जन्म प्रसव की कौन सी अवस्था में होता है? तो प्रसव की तीन अवस्थाएँ हम पढ़ते हैं, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज। फर्स्ट स्टेज में तो क्या होता है, सर्विक्स जो है वो डायलेट होती है, सर्विक्स का फैलाव हो जाता है। दूसरी स्टेज में बच्चे का जन्म होता है और तीसरी स्टेज में जो है प्लेसेंटा बाहर आता है, जेर बाहर आता है। सबसे पहले सर्विक्स का ओस ओपन हो जाएगा, सर्विक्स रिलैक्स हो जाएगी, फिर बच्चे का जन्म होगा और फिर प्लेसेंटा बाहर आएगा। तो बच्चे का जन्म कब हो रहा है? प्रसव की सेकंड स्टेज में, द्वितीय अवस्था में। सबसे छोटी अवस्था भी कौन सी होती है? सेकंड ही होती है, और सबसे इंपॉर्टेंट भी कौन सी होती है? सेकंड ही होती है। गाय में प्रसव की जो द्वितीय अवस्था होती है उसमें कितना समय लगता है? तो गाय में प्रसव की जो द्वितीय अवस्था होती है उसमें आधे घंटे से एक घंटे का समय लगता है। फर्स्ट स्टेज में दो से छः घंटे का समय लगता है, फिर सेकंड स्टेज में तीस से साठ मिनट का समय लगता है, यानी कि आधा घंटे से एक घंटे, और फिर थर्ड स्टेज में छः से बारह घंटे का समय लगता है। ठीक है, अब कुल मिला के प्रसव के बारह घंटे के पश्चात भी अगर प्लेसेंटा बाहर नहीं आता है, जेर बाहर नहीं आता है, तो इसको हम आरओपी बोलते हैं, रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा। किसमें? गाय में। तो गाय में तो कम से कम ये टाइम आप याद रखेंगे, फर्स्ट स्टेज दो से छः घंटे, फिर ये आधा घंटे से एक घंटे, और फिर छः से बारह घंटे। और बारह घंटे के बाद भी अगर प्लेसेंटा या जेर बाहर नहीं आता है तो इसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा। नेक्स्ट हम बात करेंगे यूट्राइन टॉर्जन सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यूट्राइन टॉर्जन यानी कि गर्भाशय का उसके लंबे अक्ष पर, लॉन्ग एक्सिस के चारों ओर घूम जाना क्या कहलाता है? Uterine torsion. Uterine torsion के सबसे ज़्यादा केस देखने को मिलते हैं बफेलो में। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रसव के समय कौन से हार्मोन की सांद्रता रक्त में कम रहती है। तो देखिए जब प्रसव होगा तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जो है वो डाउन रहेगा, बाकी ईस्ट्रोजन का लेवल हाई रहेगा, रिलैक्सन का लेवल हाई रहेगा और ऑक्सीटोसिन का। ईस्ट्रोजन, ऑक्सीटोसिन और P G F two alpha, ये तो गर्भाशय में संकुचन कराते हैं तीनों। और रिलैक्सन हार्मोन जो है ये रिलैक्स कर देगा पेल्विक कैविटी को और पेल्विक सिम्फाइसिस जॉइंट को रिलैक्स कर देगा, सर्विक्स को उसको ओपन कर देगा। ठीक है, तो कुल मिला के कहानी यह है कि कमी किसकी रहेगी प्रसव के समय? प्रोजेस्ट्रॉन की।
नेक्स्ट हम बात करेंगे ल्यूटियल सिस्ट का लक्षण है। ल्यूटियल सिस्ट का मतलब मेनली कॉर्पस ल्यूटियम की हम बात कर सकते हैं कि ल्यूटियल सिस्ट कॉर्पस ल्यूटियम के अंदर जैसे माना सिस्ट बन रही है, ठीक है, तो ये टूटेगी नहीं, ये टूटेगी नहीं तो अगला मध्य चक्र शुरू नहीं होगा, अगला मध्य चक्र शुरू नहीं होगा तो एनिमल हीट में आएगा नहीं, जिसको हम बोलेंगे एनिस्ट्रस। क्या बोलेंगे? एनिस्ट्रस। और निम्फोमेनिया और ये स्टेरिलिटी हम, ये लक्षण है किसके? फॉलिकुलर सिस्ट के दोनों। निम्फोमेनिया गाय लगातार हीट में रहेगी, स्टेरिलिटी हम पीछे का पोर्शन उठा हुआ रहेगा, ठीक है। तो अपना आंसर तो हो गया एनिस्ट्रस। तो देखिए फॉलिकुलर सिस्ट में तो गाय लगातार हीट में बनी रहती है और लोटियल सिस्ट में गाय हीट में ही नहीं आती है। सांड में शुक्रजनन की पूरी प्रक्रिया में कितना समय लगता है? चौंसठ दिन का समय लगता है स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया में। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक प्राथमिक एक प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट से कितने शुक्राणु बनते हैं। तो देखिए होता क्या है, एक प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट की अगर हम बात करें, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से, इसमें इसमें अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट होगा, तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बन गए दो, फिर इसमें अर्धसूत्री सेकंड होगा तो ये स्पर्मेटिड बन गए कितने, चार, और स्पर्मेटिड जब मैच्योर हो जाएंगे तो ये स्पर्म बन जाएगा, तो चार स्पर्मेटिड से ही चार स्पर्म बन जाएंगे। तो कुल मिला के एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार शुक्राणु बनते हैं। कितने बनते हैं? चार। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक प्राथमिक ऊसाइट से कितने अंडे बनते हैं। तो एक प्राथमिक ऊसाइट से एक ही बनता है। ये प्राथमिक ऊसाइट है, इसमें मियोसिस फर्स्ट हुआ यानी कि अर्धसूत्री विभाजन प्रथम, तो एक तो बना सेकेंडरी ऊसाइट और एक बनती है पोलर बॉडी, ये आगे चलकर नष्ट हो जाती है। फिर इसमें अर्धसूत्री सेकंड होगा तो एक तो बनेगा ओवम और एक बनेगी सेकेंडरी पोलर बॉडी जो आगे चलकर नष्ट हो जाती है। तो प्रत्येक विभाजन पर एक कोशिका नष्ट हो रही है, तो एक से एक, एक से एक, तो कुल मिला के एक प्राथमिक ऊसाइट से एक ही अंडा बनेगा। पूछा जाए शुक्राणुओं का संग्रहण कहाँ होता है? स्टोरेज हाउस। शुक्राणुओं का संग्रहण कहाँ होता है? एपिडिडाइमिस में। शुक्राणु बनते कहाँ हैं? तो टेस्टिस में बनते हैं, टेस्टिस की सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में बनते हैं। अब यहाँ एक चीज़ आप समझ लीजिए थोड़ा सा, देखिए अगर हम बात करते हैं यूरिन, यूरिन बनता कहाँ है? किडनी में, और स्टोर कहाँ होता है? यूरिनरी ब्लैडर में, यानी कि मूत्राशय में, ठीक है। एक चीज़ तो ये हो गई। बाइल की बात करें अब, बाइल यानी कि पित्त बनता कहाँ है? लीवर में। स्टोर कहाँ होता है? पित्ताशय में, यानी कि गॉल ब्लैडर में, ठीक है। इसलिए लीवर तो सब में होगा, पित्ताशय एब्सेंट हो सकता है, तो ये घोड़े में एब्सेंट होता है, ऊँट में एब्सेंट होता है। तो पित्ताशय एब्सेंट होगा, इसका मतलब ये नहीं कि बाइल नहीं बनेगा, बाइल तो बनेगा, बाइल स्टोर नहीं होगा, ठीक है। तो यूरिन कहाँ बन रहा है? किडनी में। स्टोर कहाँ होता है? मूत्राशय में। तो यूरिन का स्टोरेज हाउस क्या हो गया? यूरिनरी ब्लैडर। बाइल बन कहाँ रहा है? लीवर में। स्टोर कहाँ होता है? गॉल ब्लैडर में। कहाँ होता है? गॉल ब्लैडर में। तो गॉल ब्लैडर स्टोरेज हाउस हो गया किसका? बाइल का। स्पर्म की अगर हम बात करें तो स्पर्म बन कहाँ रहे हैं? टेस्टिस में। टेस्टिस में बन रहे हैं, लेकिन स्टोर कहाँ हो रहे हैं? एपिडिडाइमिस में। तो एपिडिडाइमिस जो है स्टोरेज हाउस हो गया किसका? स्पर्म का, ठीक है। इसी तरीके से ऑक्सीटोसिन और एडीएच एंटी डायूरेटिक हार्मोन, ये बनते कहाँ हैं? हाइपोथैलेमस में। कहाँ बनते हैं? हाइपोथैलेमस में। और स्टोर कहाँ होते हैं? पीयूष ग्रंथि के पश्च भाग में, पोस्टीरियर पिट्यूटरी में। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बल्बस ग्लैंडिस। बल्बस ग्लैंडिस होता क्या है? ग्लांस पेनिस का जो पिछला हिस्सा है वो अधिक फूला हुआ होता है, जिसको हम बोलते हैं बल्बस ग्लैंडिस। किस में देखने को मिलता है? कुत्ते में देखने को मिलता है। एक टर्म आती है कोरोना ग्लैंडिस। कोरोना ग्लैंडिस, ये कोरोना ग्लैंडिस ग्लांस पेनिस के पिछले हिस्से में बॉर्डर पाया जाता है। ये देखने को मिलता है कोरोना ग्लैंडिस घोड़े में। बल्बस ग्लैंडिस किसमें होता है? कुत्ते में। नेक्स्ट हम बात करेंगे वीर्य एकत्रण की सबसे अच्छी विधि है। तो सीमन कलेक्शन की जो सबसे अच्छी विधि है वो है आर्टिफिशियल वेजाइना, एवी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सांड को वीर्य एकत्रण के लिए ट्रेनिंग देना कब शुरू करते हैं, ये थोड़ा सा समझ लीजिए आप। अठारह माह की जब उम्र होती है ना, तब से हम ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं। छः महीने की लगभग ट्रेनिंग चलती है, फिर एज हो जाती है चौबीस माह की, तो चौबीस माह की उम्र से हम सीमन कलेक्शन की शुरुआत कर देते हैं। वीर्य एकत्रण की शुरुआत कब करते हैं? दो साल की उम्र से, और डेढ़ साल की उम्र से ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं। तो पहले ट्रेनिंग देंगे डेढ़ साल की उम्र से, छः महीने की ट्रेनिंग चलेगी। अब चौबीस माह की एज हो गई तो चौबीस माह की एज से सीमन कलेक्शन की शुरुआत करते हैं। तो ट्रेनिंग देना कब शुरू करते हैं? अठारह माह की उम्र से। नेक्स्ट हम बात करेंगे आर्टिफिशियल वजाइना का डेनिस मॉडल किसमें काम में लेते हैं? तो डेनिस मॉडल काम में लेते हैं सांड में। एवी का डेनिस मॉडल काम में लेते हैं सांड में। सुअर में काम में लेते हैं नॉर्वेजियन मॉडल, नॉर्वेजियन मॉडल काम में लेते हैं। घोड़े में काम में लेते हैं मिसिसिपी और मिसौरी मॉडल काम में लेते हैं। मिसिसिपी और मिसौरी मॉडल काम में लेते हैं घोड़े में। डेनिस मॉडल काम में लेते हैं सांड में, और नॉर्वेजियन मॉडल काम में लेते हैं सुअर में। तो डेनिस मॉडल आंसर क्या हो गया? सांड। नेक्स्ट, समागम के लिए जरूरी कामोत्तेजना, कामोत्तेजना है क्या बोलते हैं? लिबिडो बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे शिशन का प्रीप्यूस से बाहर न आना, ठीक है।
ये पेनिस है और पेनिस के ऊपर कवरिंग पाई जाती, ये पेनिस हो गया, पेनिस के ऊपर कवरिंग पाई जाती है, इसको हम बोलते हैं प्रीप्यूस। अगर पेनिस जो है इस प्रीप्यूस से बाहर नहीं आ रहा है, बाहर की ओर नहीं आ पा रहा है, तो इसको तो बोलते हैं फीमोसिस। तो ये तो अपना आंसर हो गया। और अगर पेनिस इससे बाहर आ गया है और फिर इसमें अंदर नहीं जा पा रहा है, इस समस्या को बोलते हैं पैराफीमोसिस। डाईफेलस का मतलब, डाई का मतलब दो, अगर पेनिस दो भागों में विभाजित हो गया तो बोलेंगे डाईफेलस। फेलोकैम्पसिस का मतलब एबनॉर्मल कर्वेचर, पेनिस का टेढ़ा हो जाना क्या कहलाता है, फेलोकैम्पसिस। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है भाई, पूछी जाती है। अगर पेनिस प्रीप्यूस से बाहर नहीं आ पा रहा है तो फीमोसिस, बाहर निकला हुआ है अंदर नहीं जा पा रहा है तो पैराफीमोसिस। वीर्य में जिंक आयन की सांद्रता बढ़ने की वजह से शुक्राणु के अंदर कौन सा विकार उत्पन्न हो जाता है, डैग डिफेक्ट उत्पन्न हो जाता है। डैग डिफेक्ट में क्या होता है, जो टेल का पोर्शन होता है ना, पूंछ का हिस्सा, ये मिड पीस के ऊपर कुंडलित हो जाता है, इसको बोलते हैं डैग डिफेक्ट। ये नेक्स्ट हम बात करेंगे कुत्ते में पाई जाने वाली एकमात्र सहायक जनन ग्रंथि। तो पहले तो ये समझ लीजिए कि सहायक जनन ग्रंथियां जो होती हैं नॉर्मली वो तीन टाइप की होती हैं, या तीन, एक तो सेमाइनल वेसिकल, ये पेयर्ड होती हैं यानी कि दो होती हैं, ये युग्म में पाई जाती हैं। एक होती है प्रोस्टेट, ये प्रोस्टेट एक ही होती है, और कॉपर ग्रंथि या बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि, ये कितनी होती हैं, दो। तो ये दोनों तो युग्म में पाई जाती हैं और प्रोस्टेट होती है सिंगल। कुत्ते के अंदर सेमाइनल वेसिकल और कॉपर ग्रंथि दोनों एब्सेंट होती हैं, तो कुत्ते में तो सिर्फ क्या पाई जाती है, प्रोस्टेट पाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नर्स सेल किसे कहा जाता है। नर्स मतलब न्यूट्रिशन देने का जो काम करती है, पोषण देने का काम शुक्राणुओं को कौन करती है, सर्टोली सेल करती है। देखिए होता क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जो होती है ना, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक तो नर्स सेल यानी कि सर्टोली सेल जो शुक्राणुओं को पोषण देती है, और एक शुक्राणु जिससे बनते हैं वो कोशिका हो गई जिससे शुक्राणु बन रहे हैं, ये हैं स्पर्मेटोगोनिया। तो दो मेनली दो टाइप की कोशिकाएं पाई जाती हैं किसमें, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। और लेडिंग सेल जो है, एन नहीं है इसमें, डी आई जी आता है, ठीक है। लेडिंग सेल जो है, जैसे ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल और ये एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, इसके बीच में यहाँ पर जो कोशिकाएं पाई जाती हैं ये हैं लेडिंग सेल, और इनका काम है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्रावित करना, ठीक है। तो नर्स सेल किसे कहा जाता है, सर्टोली सेल को कहा जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्रावित करती है लेडिंग सेल।
ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे वाइट हिफर डिजीज मेनली कौन सी नस्ल में देखने को मिलता है? तो गाय की शॉर्ट हॉर्न नस्ल में देखने को मिलता है वाइट हिफर डिजीज। होता क्या है कि बछड़ी के अंदर मुलेरियन डक्ट का विकास रुक जाता है। मुलेरियन डक्ट आगे चलकर मादा के जनन अंग बनाती है। अगर मुलेरियन डक्ट का विकास रुक जाएगा तो मादा के जनन अंग अल्प विकसित रह जाते हैं। ठीक है, ये मेनली शॉर्ट हॉर्न गाय की नस्ल में देखने को मिलता है वाइट हिफर डिजीज। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाय के गर्भाशय के अंदर भ्रूण की सामान्य स्थिति, सामान्य पोजीशन कौन सी होती है? डोर्सोसेक्रल होती है, यानी कि भ्रूण की जो पीठ होती है ना वो माँ की सैक्रम की तरफ होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे निम्न में से किस विटामिन की कमी से गर्भपात की संभावना बढ़ जाती है? तो विटामिन ए की कमी से। विटामिन ए और मिनरल की बात करें तो सेलेनियम। नेक्स्ट, किस खनिज की वजह से गर्भपात की संभावना बढ़ जाती है? अगर सेलेनियम की कमी होगी तो अबॉर्शन की संभावना बढ़ जाएगी। ऊँट में रटिंग पीरियड, रटिंग पीरियड का मतलब है ऊँट के अंदर शुक्रजनन की प्रक्रिया जो होती है वो वो सर्दियों के मौसम में ही चलती है, नवंबर से लेके मार्च तक। ठीक है, इसको बोलते हैं रटिंग पीरियड। रट को ही बोलते हैं मस्त। ठीक है, तो इसमें टेस्टोस्टेरोन का लेवल इस सीजन में सबसे ज़्यादा रहेगा, उग्र व्यवहार सबसे ज़्यादा रहता है, मैंडिबल फ्रैक्चर का खतरा जो है वो सबसे ज़्यादा किस में रहता है? इसी सर्दियों के मौसम में रहता है, नवंबर से मार्च। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो आंसर हो गया नवंबर से मार्च। हिमशीतित वीर्य के लिए थॉइंग टेम्परेचर क्या होता है? पहले बात तो ये समझ लीजिए थॉइंग का मतलब क्या है। थॉइंग का मतलब जैसे फ्रिज के अंदर आपने कोई भी फल रखा हुआ है, ठीक है, अब फ्रिज के अंदर से हम जनरली क्या करते हैं कि फ्रिज से फल निकालते हैं और सीधे धोने के पश्चात तुरंत काट के खा जाते हैं। ये एक, ये बहुत गलत तरीका है। क्यों गलत तरीका है? क्योंकि फ्रिज का टेम्परेचर हो गया माना चार डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, यानी कि हमारे शरीर के तापमान से बहुत कम है। इसको तुरंत आप खा रहे हो और आपके बॉडी टेम्परेचर कितना है? कोर बॉडी टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड है। तो तापमान में अचानक बदलाव आ रहा है तो ये फल आपको फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा करेगा। तो समझदारी ये कहती है कि फ्रिज से फल को निकाल कर रख दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए, तो इसका टेम्परेचर जो है वो धीरे धीरे बढ़ जाएगा। इस प्रोसेस को बोलते हैं हम थॉइंग। क्या बोलते हैं? थॉइंग। अब हिमशीतित वीर्य यानी कि जो फ्रोजन सीमन है जिसका टेम्परेचर है minus one ninety six degree centigrade, इसको पहले, ये तो ठोस है, इस वीर्य को पहले क्या करना पड़ेगा? तरल वीर्य में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी इससे एआई की जा सकती है।
तो ठोस वीर्य को तरल वीर्य में बदलने के लिए इसको गुनगुने पानी में हम रखते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं थॉइंग। और गुनगुने पानी का टेम्परेचर होना चाहिए सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड और तीस सेकंड के लिए हम इसको रखते हैं। कुतिया में पाए जाने वाला प्लेसेंटा है, तो कुतिया के अंदर जॉनरी प्लेसेंटा पाया जाता है। कौन सा प्लेसेंटा पाया जाता है? जॉनरी। कॉटिलिडनरी होता है रोमंथी जानवरों में, डिस्कोइडल होता है मानव में, जॉनरी होता है किसमें? कुतिया बिल्ली में। और डिफ्यूज किसमें होता है? घोड़ी में होता है, ऊँटनी में होता है और सूरी में होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे किस जानवर में अंडोत्सर्ग ईस्ट्रस अवस्था खत्म होने के 12 से 14 घंटे बाद होता है, तो गाय में होता है। किसमें होता है? गाय में। इसका मतलब गाय में अंडोत्सर्ग जो होता है वो मैटीस्ट्रस अवस्था में होता है। किसमें होता है? मैटीस्ट्रस अवस्था में होता है। ठीक है। कॉकिंग ऑफ टेल यानी कि जब मेल अप्रोच करेगा फीमेल को तो फीमेल जो है वो पूंछ को ऊपर की ओर उठा लेती है, इसको बोलते हैं कॉकिंग ऑफ टेल। और ये ऊँटनी में गर्भ परीक्षण का तरीका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भेड़ बकरियों के अंदर गर्भ परीक्षण का तरीका, एब्डोमिनल पाल्पेशन, एब्डोमेन को पाल्पेट करके। रेक्टल पाल्पेशन किसमें है गर्भ परीक्षण का तरीका? रेक्टल पाल्पेशन है गाय भैंस में गर्भ परीक्षण का तरीका है। ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सांड के वीर्य में न्यूनतम कितने प्रतिशत शुक्राणु जो हैं वो सामान्य होने चाहिए, तो कम से कम 80 परसेंट स्पर्म जो है वो नॉर्मल होने चाहिए, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा 20 परसेंट स्पर्म जो है वो एबनॉर्मल हो सकते हैं, असामान्य हो सकते हैं, तभी हम उसको काम में लेंगे। तो आंसर हो गया 80 परसेंट। प्रसव के समय अगर गर्भाशय शिथिल पड़ जाए, उसमें संकुचन बंद हो जाए, इसको बोलते हैं यूटेराइन इनर्शिया, और ये सूरी के अंदर डिस्टोकिया का मेन रीजन है। रिंगवॉर्म का मतलब प्रसव के समय सर्विक्स का ओस ओपन नहीं हो रहा है। ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे गर्भकाल पूर्ण होने से पहले ही मृत भ्रूण का शरीर से बाहर आना। गर्भकाल पूरा नहीं हुआ और मृत भ्रूण शरीर से बाहर आ गया, इसको तो क्या बोलेंगे हम? अबॉर्शन बोलेंगे। बर्थ का मतलब हो गया बच्चे का सामान्य जन्म हो रहा है गर्भकाल पूरा होने के पश्चात। प्रीमैच्योर बर्थ यानी कि बच्चा मैच्योर नहीं हुआ है, उससे पहले जन्म हो गया, लेकिन बच्चा कैसा है? जीवित है। गर्भकाल पूरा होने से पहले अगर जीवित बच्चे का जन्म हो रहा है तो बोलेंगे प्रीमैच्योर बर्थ। गर्भकाल पूरा हो गया है और उसके बाद जो बच्चे का जन्म हो रहा है वो कैसा है? मृत है, तो बोलेंगे स्टिल बर्थ। अपना आंसर हो गया अबॉर्शन। पायोमेट्रा का उपचार है। पायोमेट्रा का मतलब होता है पस जमा हो गई है किसमें? पस बन गई है यूटरस में। ठीक है। अब इस कंडीशन में सीएल बनी रहती है, कॉर्पस ल्यूटियम बनी रहती है, तो और सर्विक्स जो है, हाँ सॉरी, पायोमेट्रा हम बोल रहे हैं कि पस बन गई है गर्भाशय में, ठीक है, और इस कंडीशन में सीएल बनी रहती है। हमें सीएल को तोड़ना है और गर्भाशय में संकुचन कराना है तो हम क्या देंगे? पीजीएफ टू अल्फा देंगे। क्या देंगे भाई? PGF two alpha. Next हम बात करेंगे अंगूर के गुच्छे की आकृति का अंडाशय किसमें पाया जाता है? तो अंगूर के गुच्छे की आकृति का अंडाशय जो पाया जाता है ओवेरी, वो पोल्ट्री में पाई जाती है, सूरी में पाई जाती है। तो आंसर हो गया यहाँ मुर्गी। गाय में, यानी कि सभी रोमंथी जानवरों में, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, इनमें अंडाशय जो होता है, ओवरी जो होती है, वो आलमंड शेप होती है। लेकिन ऑप्शन में अगर सब और एक चुनना हो तो आंसर जाता है भेड़। टिपिकल आलमंड शेप किसमें होती है? भेड़ में होती है, ठीक है। घोड़ी में कैसी होती है? बीन शेप होती है, सेम के बीज की आकृति की होती है, ठीक। कुतिया में कैसी होती है? अंडाकार होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे मादा जिसने एक भी बच्चे को जन्म नहीं दिया हो, मादा जिसने एक भी बच्चे को जन्म नहीं दिया हो, एक भी बच्चे को जन्म दिया या, यानी कि नील, नल, नलीपेरा बोलेंगे। क्या बोलेंगे? नलीपेरा। यूनिपेरा जो पहली बार गर्भवती हुई हो या पहली बार बच्चे को जन्म देने जा रही हो, सॉरी, उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे प्राइमीपेरा। दोबारा सुनेंगे थोड़ा। देखिए, मादा जिसने एक भी बच्चे को जन्म नहीं दिया हो उसको तो हम बोल देंगे नलीपेरा, तो अपना आंसर हो गया नलीपेरा। अब आप सुनेंगे यूनिपेरा, जो एक समय में एक बच्चे को जन्म देते हैं उनको बोलते हैं यूनिपेरा। और मल्टीपेरा या प्लूरीपेरा का मतलब एक समय में जो अधिक, एक से अधिक बच्चों को जन्म देते हैं उनको बोलते हैं मल्टीपेरा या प्लूरीपेरा। और प्राइमीपेरा जो पहली बार बच्चे को जन्म देने जा रही हो या जो पहली बार गर्भवती हो उसको क्या बोलेंगे? प्राइमीपेरा। नेक्स्ट, प्रतिस्खलन सबसे ज़्यादा वीर्य का आयतन जो होता है वो 200 से 250 एम एल होता है, बोर में होता है, सुअर में होता है। और सबसे कम किसमें होता है? रैम में होता है, भेड़ में होता है, ठीक है, एक एम एल। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक उगोनिया से, एक उगोनिया से कितने अंडे प्राप्त होते हैं? तो अंड, अंडजनन की जब हम बात करते हैं ना, तो अंडजनन के अंदर उगोनिया से प्राथमिक ऊसाइट, प्राथमिक ऊसाइट से द्वितीयक ऊसाइट, द्वितीयक ऊसाइट से ओवम, एक से एक, एक से एक, एक से एक बनता है। आंसर हो जाएगा एक, क्योंकि प्रत्येक स्टेज पर एक कोशिका नष्ट होती जाती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉलिकुलर सिस्ट और ल्यूटियल सिस्ट का उपचार है। भाई ग्राफियन फॉलिकल में माना सिस्ट बनी, ग्राफियन फॉलिकल नष्ट नहीं हो रही, अंडोत्सर्ग नहीं हो रहा है। ग्राफियन फॉलिकल को नष्ट करना है, अंडोत्सर्ग कराना है तो क्या देंगे? एल एच देंगे, ठीक है। ल्यूटियल सिस्ट कॉर्पस ल्यूटियम में सिस्ट बन गई है, अगला मध्य चक्र शुरू नहीं हो रहा है, एनिमल हीट में नहीं आ रहा है, सीएल को तोड़ना है, पीजीएफ टू अल्फा देंगे, पीजीएफ टू अल्फा, आंसर हो गया बी ऑप्शन। नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्रेंच मिनी सीमन स्ट्रो, तो जो फ्रेंच स्ट्रो होती हैं, अच्छा फ्रेंच मिनी सीमन स्ट्रो, सबसे ज़्यादा जो सीमन स्ट्रो काम में ली जाती है वो फ्रेंच मिनी काम में ली जाती है। इसका वॉल्यूम कितना होता है? Point two five M L होता है, ठीक है। फ्रेंच मिनी सीमन स्ट्रो जो बनी होती है वो पॉलीविनाइल क्लोराइड की बनी होती है, पीवीसी की। और जर्मन स्ट्रो किसकी बनी होती है? जर्मन स्ट्रो बनी होती है किसकी? पॉलीप्रोपाइलीन की। नेक्स्ट हम बात करेंगे सांड से वीर्य एकत्रण का सबसे अच्छा मौसम और सबसे अच्छा समय है। तो सबसे अच्छा मौसम है सर्दियों का मौसम और सबसे अच्छा समय है जल्दी सुबह। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रीमी गाढ़ा यानी कि थिक क्रीमी, थिक क्रीमी अगर कोई वीर्य है तो उसकी गुणवत्ता कैसी होगी? सर्वोत्तम होगी, एक्सीलेंट होगी, सर्वोत्तम। नेक्स्ट हम बात करेंगे जीवित मृत शुक्राणुओं की संख्या का पता करना है। तो जीवित मृत शुक्राणुओं की संख्या का पता करने के लिए इओसिन निग्रोसिन डाई काम में लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गाय में ज़्यादातर गर्भधारण कैस, कैसे होते हैं? तो गाय में ज़्यादातर गर्भधारण जो होते हैं वो होते हैं राइट हॉर्न। क्यों होते हैं? क्योंकि गाय के अंदर राइट साइड की जो ओवेरी होती है वो लेफ्ट ओवेरी की तुलना में ज़्यादा क्रियाशील होती है। क्यों होती है? क्योंकि लेफ्ट साइड में रूमन होता है, रूमन का दबाव पड़ता है तो लेफ्ट साइड की ओवरी में रक्तापूर्ति कम होती है, तो ये कम फंक्शनल होगी। फंक्शनल तो होगी लेकिन कम होगी। तो ज़्यादातर बार अंडोत्सर्ग होगा राइट साइड की ओवरी से, तो ज़्यादातर बार गर्भधारण कैसा होगा? राइट हॉर्न में होगा। और ऊँटनी में पूछा जाए तो ऊँटनी के अंदर ज़्यादातर बार गर्भधारण जो होता है वो लेफ्ट हॉर्न में होता है। किसमें होता है? लेफ्ट हॉर्न में। तो ऊँटनी के अंदर ज़्यादातर बार गर्भधारण कैसा होगा? लेफ्ट हॉर्न होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे कॉर्क स्क्रू आकृति की सर्विक्स किसमें पाई जाती है? तो कॉर्क स्क्रू आकृति की सर्विक्स पाई जाती है सूरी में, इस टाइप से। इसलिए कॉर्क स्क्रू पिपेट मेथड काम में लेते हैं एआई का, किसमें? सूरी में। मादा जिसने प्रथम बच्चे को जन्म दिया है, प्रथम बच्चे को जन्म दिया है तो क्या बोलेंगे? प्राइमी पेरा। क्या बोलेंगे भाई? प्राइमी पेरा। जिसने एक भी बच्चे को जन्म दिया है नली पेरा। जो एक समय में एक बच्चे को जन्म देती है वो यूनिपेरा, जो एक समय में कई सारे बच्चों को जन्म देती है वो मल्टीपेरा। नेक्स्ट हम बात करेंगे गाय में मधुचक्र की सबसे लंबी अवस्था होती है। तो गाय में मधुचक्र की सबसे लंबी अवस्था होती है डाइस्ट्रस। देखिए प्रोइस्ट्रस का जो समय होता है वो होता है दो से तीन दिन, ईस्ट्रस का समय होता है बारह से चौबीस घंटे, मेटीस्ट्रस का समय होता है तीन दिन, डाइस्ट्रस का समय होता है लगभग पंद्रह दिन। ठीक है, कई जगह तेरह से पंद्रह दिन लिखा होता है, पंद्रह दिन मान लीजिए। तो सबसे छोटी अवस्था गाय में जो होती है मधुचक्र की, वो सबसे छोटी तो होती है ईस्ट्रस और सबसे लंबी होती है डाइस्ट्रस। कुतिया में मधुचक्र की कौन सी अवस्था एबसेंट होती है? तो मधुचक्र की मेटीस्ट्रस अवस्था जो होती है वो एबसेंट होती है। कुतिया में चार अवस्थाएँ होती हैं, प्रोइस्ट्रस, फिर ईस्ट्रस, फिर डाईस्ट्रस और फिर एनीस्ट्रस। मेटीस्ट्रस एबसेंट होती है, ये प्रोईस्ट्रस नौ दिन की, ईस्ट्रस नौ दिन की, डाईस्ट्रस दो महीने की और एनीस्ट्रस चार से पाँच महीने की। ठीक है, आंसर हो गया मेटीस्ट्रस। नेक्स्ट हम बात करेंगे माँ एवं भ्रूण के मध्य जो कार्यकीय संबंध होता है, फिजियोलॉजिकल कनेक्शन है। माँ, ये माँ है और ये भ्रूण है, इन दोनों के बीच जो फिजियोलॉजिकल कनेक्शन है इसको हम बोलते हैं प्लेसेंटा। क्या बोलते हैं? प्लेसेंटा। नेक्स्ट हम बात करेंगे retention of placenta, R O P, retention of placenta, यानी कि अगर हम गाय की बात करें तो प्रसव के पश्चात अगर 12 घंटे के बाद भी जो है वो जेर बाहर नहीं आ पा रहा है तो आरओपी के उपचार में हम क्या दे सकते हैं? ऑक्सीटोसिन दे सकते हैं। तो सही आंसर तो क्या है? Oxytocin. P G F two alpha भी दे सकते हैं, ये भी गर्भाशय में संकुचन कराता है। इन दोनों से भी काम नहीं हो रहा है तो कोटिलिडन को करंकल से अलग करके बाहर निकाल लेंगे हाथ से। तो आरओपी का जो ट्रीटमेंट है, आरओपी का रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा का, मेनली काम में लेते हैं ऑक्सीटोसिन। गाय में प्रसव की सबसे छोटी अवस्था कौन सी है? तो सेकंड स्टेज जो होती है ना वो सबसे छोटी अवस्था होती है, द्वितीय अवस्था, तीस से साठ मिनट की, यानी कि आधा घंटे से एक घंटे की होती है। नेक ऑफ बॉम्ब किसे कहा जाता है? ठीक है, पहली बात तो ये कि बॉम्ब किसको बोलते हैं? यूटरस को बोलते हैं, गर्भाशय को बोलते हैं। तो उसकी गर्दन किसको कहा जाता है? सर्विक्स को कहा जाता है। नेक्स्ट, शुक्राणु की केंद्रक झिल्ली अंदर धंसने की वजह से केंद्रक में धसाव पड़ना, ये ये केंद्रक की झिल्ली है, इस तरीके से धसाव बन जा रहा है। ठीक है, ये है डाइडेम डिफेक्ट। क्या है भाई? डाइडेम डिफेक्ट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे शुक्राणु की पूंछ जो है वो मिड पीस के ऊपर कुंडलित हो जाती है इस तरीके से, ये है डैग डिफेक्ट। और ये किसकी? जिंक आयन की वजह से देखने को मिलता है मेनली। ठीक है, ये हो गया डैग डिफेक्ट। वीर्य एकत्रण का तरीका जिसमें डमी फीमेल की आवश्यकता नहीं है। डमी फीमेल मतलब नकली मादा जो है, नकली मादा की आवश्यकता जो होती है मेनली वो किस में होती है? आर्टिफिशियल वेजाइना मेथड से हम सीमन कलेक्शन करते हैं उसमें होती है। इलेक्ट्रो इजैकुलेशन आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रो इजैकुलेशन। बात आती है इलेक्ट्रिक स्खलन जो है वो मेनली काम में कब लेंगे, किस में काम में लेते हैं? तो कोई ओल्ड एज का एनिमल है, यानी कि वृद्ध एनिमल है कोई, ठीक है, या कोई विकलांग है जानवर, या जो लाचार है, दुर्बल है, जो नॉर्मल मैटिंग नहीं कर सकता, उसमें इलेक्ट्रो इजैकुलेशन तरीका काम में लेते हैं और उसमें डमी फीमेल की ज़रूरत नहीं है। क्या किया जाता है? रेक्टम में इलेक्ट्रोड लगाने के पश्चात लो वोल्टेज का अल्टरनेटिंग करंट एसी पास किया जाता है, जिससे सैक्रल नर्व और पेल्विक नर्व को उद्दीपन मिलता है और स्खलन हो जाता है। पूछ रहा है वीर्य एकत्रण करते समय कृत्रिम योनि का जमीन के साथ एंगल कितना होना चाहिए? तो पैंतालीस डिग्री का होना चाहिए। अब ये पैंतालीस डिग्री का क्यों होना चाहिए? क्योंकि अगर ये पैंतालीस डिग्री का होगा तो पेनिस और एवी एक ही प्लेन में आ जाते हैं, एक ही अक्ष पर आ जाते हैं। सांड में एक सप्ताह में कितनी बार वीर्य एकत्रण करना चाहिए? तो दो से तीन बार करना चाहिए। अब इसमें आंसर क्या हो जाएगा? दो बार। नेक्स्ट हम बात करेंगे वीर्य में सभी शुक्राणु जो हैं वो मृत हो गए हैं। डेथ को के लिए टर्म आती है नेक्रोसिस, मृत होना। तो नेक्रो जू स्पर्मिया, नेक्रो का मतलब मृत होना, जू का मतलब शुक्राणुओं का, स्पर्मिया मतलब वीर्य में। आंसर तो ये हो गया। एजू स्पर्मिया का क्या मतलब है? स्पर्मिया का मतलब वीर्य में, जू का मतलब शुक्राणुओं और ए का मतलब एब्सेंट। तो वीर्य में अगर शुक्राणु एब्सेंट है तो क्या बोलेंगे? एजू स्पर्मिया। टेरेटो का मतलब होता है असामान्य, जू का मतलब शुक्राणु वीर्य में। वीर्य में अगर असामान्य शुक्राणुओं की संख्या बढ़ गई है, टेरेटोजूस्पर्मिया। एस्थेनो का मतलब गतिशीलता का कम होना, जू मतलब शुक्राणुओं की, शुक्राणुओं की गतिशीलता का कम होना, एस्थेनोजूस्पर्मिया। आंसर मृत नेक्रोजूस्पर्मिया। सांड के रंग का, सांड के वीर्य का भूरा रंग किसकी वजह से होता है? तो भूरा रंग होता है ऑर्काइटिस की वजह से। स्यूडोमोनास की वजह से कैसा होता है? हरा रंग होता है। और राइबोफ्लेविन की अधिकता की वजह से, यानी कि विटामिन बी टू की अधिकता की वजह से कैसा होता है? येलो, पीला रंग। पीला रंग होता है राइबोफ्लेविन की अधिकता की वजह से, हरा रंग होता है स्यूडोमोनास के संक्रमण की वजह से और ऑर्काइटिस की वजह से होता है भूरा रंग वीर्य का। नेक्स्ट हम बात करेंगे नर जनन अंगों का अध्ययन करना। नर जनन अंगों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? एंड्रोलॉजी कहलाता है। और मादा जनन अंग का अध्ययन करना क्या कहलाता है? गायनेकोलॉजी कहलाता है। ऑप्थेल्मोलॉजी, ऑप्थेल्मो टर्म किसके लिए यूज होती है? आँख के लिए। और आर्थ्रोलॉजी जोड़ों का अध्ययन करना, आर्थ्रोलॉजी या सिंडेस्मोलॉजी। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि घोड़ी में कृत्रिम गर्भाधान किस विधि से किया जाता है, यानी कि एआई जो की जाती है ना घोड़ी में, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, वो किस मेथड से किया जाता है? तो किससे किया जाता है? वेजाइनल मेथड से किया जाता है। रेक्टोवेजाइनल मेथड से किस में करते हैं? गाय भैंस में करते हैं। गाय भैंस में करते हैं रेक्टोवेजाइनल मेथड से। वेजाइनल मेथड घोड़ी में, वेजाइनल स्पेकुलम भेड़ बकरी में, और कॉर्क स्क्रू पिपेट मेथड किसमें? सूरी में। नेक्स्ट हम बात करेंगे वीर्य को हिमशीतित करने के लिए सबसे ज़्यादा काम में लिया जाने वाला क्रायोजन। क्रायोजन, जन मतलब जनरेटर, क्रायो का मतलब जनरेटर यानी कि पैदा करने वाला, क्रायो का मतलब ठंडक। तो ठंडक पैदा करने का काम कौन करता है? एल एन टू करती है। Minus one ninety six degree centigrade तरल नाइट्रोजन, आंसर हो गया तरल नाइट्रोजन। सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है तरल नाइट्रोजन। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड भी काम में ले सकते हैं, लेकिन काम में नहीं लेते हैं, कॉमनली काम में लेते हैं क्या? तरल nitrogen, liquid nitrogen, minus one ninety six degree centigrade. Next हम बात करेंगे कास्टिंग ऑफ वेदर किसे कहा जाता है? तो कास्टिंग ऑफ वेदर किसे कहा जाता है भाई? यूट्राइन प्रोलैप्स को कहा जाता है। किसे बोलते हैं? यूट्राइन प्रोलैप्स को। तो गुड लक भाई आप सभी लोगों के लिए एग्जाम के लिए, ठीक है, बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे, टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
फोड़ के आएँगे पेपर को बिल्कुल, ठीक है। हाँ, अच्छी तैयारी है आप लोगों की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है।